तो कैसे हैं आप लोग मुझे उमीद है कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे यहां हम एपिसोड नमबर त्री को स्टार्ट करने वाले हैं अपिसोड में आगे जाने से पहले आप से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज मेरे चैनल को सस्काइब करें और मुझे सपोर्ट करें अगर आपको ये वीडियो बहुत पसंद आती है तो आप इसके नीचे कमेंट कर सकते हैं और साथ में अपने दोस्तों के साथ सेयर और लाइक भी कर सकते हैं चलिए अब ज़्यादा देर ना करते हुए मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ जैसा कि हमने पिछले अपिसोड में देखा था कि यहां पर काजुमा जो होता है अपने डैड से लड़ रहा होता है इनसे लड़ने के बाद अपने भाई रेन के साथ यहां पर होटल में आया होता है जहां पर विंड गटर का एक हमला हो जाता है काजुमा से बदला लेने क लिए आयोना भी यहीं पर आई होती है वो यहाँ पर उसे लड़ने आती है बट हम दुसी तरफ देखते हैं कि यहाँ पर एक और लड़का आ जाता है जिस से जो है वो हमारा काजुमा लड़ रहा होता है बट वो जो है यहाँ पर रेन को ले जाता है अब हम इसके आगे हम देखते हैं कि यहां पर जो विल्डिंग नीचे गिरी होती है उसको investigation करने के लिए कुछ police officer यहां पर आ जाते हैं और साथ में दो लड़की आती हैं जिनको magic की समझ होती है यहां पर यह दोनों कहती हैं विल्डिंग को देखने के बाद कि यह कोई normal weapon का काम नहीं है क्योंकि यहां पर ना तो इसके अंदर fire magic ना water magic ना earth magic का use किया गया है इससे भी ज्यादा जो possibility लग रही है मुझे वो wind magic की लग रही है फिर इसकी दूसरी साथी जो होती है वो कहती है कि investigation के दोरान तो हमें लगा नहीं कि कोई wind magic का use करके इतना बड़ा attack कर सकता है तो इसकी दूसरी साथी कहती है कि तुम्हें नहीं पता है कि एक powerful magician यहां पर आया हुआ है बाहर से जपान के अंदर फिर यहीं पर हमारा जो scene है वो change होता है हम देखते हैं काजुमा जो है अपने घर के बाहर खड़ा होता है वो सोचता है कि मैं अंदर जाओं या नहीं जाओं तभी उसे past की बात याद आती है जहां उसकी mom जो है एक card देती है वो कहता है कि mom ये क्या है उसकी जो mom होती है वो बताती है कि ये तुम्हारे living के लिए है कि जब तुम रहोगे तो थोड़े बहुत पैसे use कर सकते हो इससे तो वो कहती है कि मैं चाहती थी कि तुम जो हो एक fire magic का use करो बट तुमने नहीं किया फिर वो ऐसा बोल कर यहां से चली जाती है यहां पर काजुमा कहता है कि मेरा कभी भी मन नहीं था यहां पर वापस आने का और मैं कभी आना नहीं चाहता था बट अभी मेरे पास कोई choice नहीं है वो अंदर आता है बट यहां पर बहुत सारे student उसे घेर ल मार ही दिया है पांच family member तुमने ही मारे हैं अब तुम चाहते हो कि इनने भी मारने आए हो अब यहां पे वो जो है अपने fire magic का use करते हैं सबी लड़के एक साथ यूज करते हैं नहीं लगता है कि वो मर गया बट वो जो जो होता है काजुमा यहां पर आ जाता है वो कहता है कि मेरा बिजनस तुमारे साथ नहीं है काजुमा जो होता है यहां विंड कटर का यूज़ करके इन सब कोस घायल कर देता है तो यह सबी जो होते हैं यहां जमीन पर गे जाते हैं फिर वो आगे बढ़ने लग जाता है फिर सोहू सामा जो होते हैं यहां पर आते हैं और कहते हैं कि बहुत दिनों बाद देखा काजुमा तुम्हें यहां सोहू सामा जो होते हैं वो कहते हैं कि मैंने सुना है कि तुमने जो है फाइट किया था गैनमा के सांथ तो वो कहता है कि हाँ मैंने उन्हें तो बड़े ही अराम से हरा दिया है बट इसे important काम ये है कि जो रिन है वो गिड्नेप हो चुका है एक wind magic यूजर ने उसे गिड्नेप किया हुआ है उसी बंदे ने ये सभी कनागी family के member को मारा है मैं यही बताना चाहता था आपको तो यहां पर सोहु सामा कहते हैं चलो अंदर आके बात करते हैं मुझसे कुछ और भी पूछना है तुमसे फिर वो दोनों जो है यहां से चलने लग जाते हैं पिर हम यहां देखते हैं कि एक तरफ जो है आयोना आई होती है वो जल्दी से भाग कर घर की तरफ जाती है वहां देखती है कि बहुत सारे student जो है वो घायल पड़े हुए हैं वहां पर एक खड़ी लड़की जो होती है वो बताती है काजुमा यागमी जो है यहां पर आ च चारों तरफ जो है गोस्ट स्प्रिट घूम रहे थे तो हुसामा कहते हैं कि ये तो यूया का जमीग है और यहां पर हम देखते हैं कि आयोना जो होती है वो बड़े ही घुसे में यहां गेट खोल के अंदर एंटर करती है और वो बहुत तेज चिलाती है कहती है कि तुम हमारे फैमली मेंबर्स को मारा है और यही वींड यूजर है खाजुमा कहता है कि जैसा कि मैंने पहले ही भी कहा था कि उनको मैंने नहीं मारा है तो यहां सोहु सामा कहते हैं कि तुम्हें पता होना चाहिए कि एक और वींड यूजर है और तुम दोनों को मेरी बात ध्यान स सुननी चाहिए क्योंकि हमारे जो असली दुस्मन है वो जो है फूगा क्लेन के बंदे हैं क्योंकि उन सभी ने मिलकर हमारे उपर जो है एक विरोध छेट दिया है और वो हमसे जंग करना चाहते हैं जो वो लड़का था उसका नाम यू या काजामी होता है उसके फादर का ना चाहते हैं हमारे उपर यहां पर जो आयोना होती है वो कहती है कि वो तो हमें बहुत दिनों से सर्व कर रहे हैं कनागी फैमली को मुझे तो सक है कि यह जो काजुमा है इसी ने किया होगा यह सारा सोहु सामा कहते हैं कि अगर कोजुमा जो है एक तरह का अपरादी है तो उस फिर हम देखते हैं कि वो कहते हैं कि हमारा अटेंशन जो होना चाहिए वो फूगा कलेन पे होना चाहिए पर फूगा कलेन के बंदों ने जान बूच कर हमारा अटेंशन जो है काजुमा पे कर दिया है और वो जो है रेन को गिड्नेप कर लिये हैं तो यहां पे काजुमा कहता है कि वो ऐसा क्यों करेंगे तो वो बताते हैं कि ऐसा इसलिए करेंगे क्योंकि रेंज जो है एक हैड फैमिली मेंबर है कनागी फैमिली का और फूगा कलेन वैसे भी बहुत सारे क्रिमिनल्स का और्गनाईजेशन है जो उनके पास बहुत सारी पावर होती है बटकनागी फैमली ने फूगा क्लेन के साथ फाइट करके उन्हें जो हरा दिया था अब जो है वो हार सकते हैं और हमने जो है अपना मैनेज करना सुरू कर दिया हमस्ता करने के बाद हमें जो है पावर मिलती है परट यहां पे फुगा क्लेन के बंदे हैं वो यूमा को बुलाना चाहते हैं यूमा को बुलाने के यूमा तरह का इवल गोड है यहाँ पे काजुमा जो होता है वह कहता है सेकृरिफाइज उसका मतलब क्या है तबी scene change हो जाता है और यहां पे range जो है लेटा हुआ होता है यह बेहोस है तो यहां पे जो UE होता है वो देखता है कि बहुत समय बाद हमने जो है एक procedure ढूंड लिया है जो बहुत दिनों तक छुपा के रखा गया था हमसे हम जो है अब location भी found कर लिया है seal क rain को sacrifice करने के बाद fuga clan के जितने भी वंदे होंगे उन सभी की wish पूरी हो जाएगी जैसे कि इससे पिछली बार हुआ था कि उन्होंने मेरे sun को choose किया था evil spirit के रूप में और सारी evil spirit जो है मेरे sun के अंदर आ गई थी जिससे कि वो जो है बहुत जादा powerful हो गया है अब यहां प समय पहले कनागी फैमिली ने इसको जो है सील्ड करके रखा था great you मा को अब हम देखते हैं कि यहां पर सोहु सामा बताते हैं कि उसको सील्ड को टच करने पर कोई भी हो वो जो है जल जाएगा फिर हम देखते हैं कि rain के अंदर जो है evil speed जो है वो घूच जाती है जिसकी वज सारी power पाना चाते हैं इसलिए वो ऐसा कर रहे हैं यहां पर आयोना जो होती है वो कहती है कि rain कहा है और वैसे भी fuga clan के बंदों को हम लोग माफ नहीं कर सकते कनागी फैमिली ने उन्हें दुश्मन मानते हुए भी उन्हें अपने छट के नीचे रखा है और वो लोग ऐसा क राओ करना चाहिए इसके लिए बट वो जो है यह इतना गंदा काम कर रहे हैं इसके लिए मैं कभी उन्हें माफ नहीं करूंगी और यह जो है अन्जस्टीफाई है कि वो ऐसा गल्थ काम करेंगे यह बहुत ज़्यादा रॉनग है त्पासमा जो होता है वो कहता है कि छत के नीचे रखा था ये सुनने में अच्छा लगता है बट एक्चुल जो रियलिटी ये है कि तुम लोगों ने उनका जो है यूज टूल की तरह किया था आयोना कहती है कि हमने तो ऐसा कभी भी नहीं देखा था उनको एक टूल की तरह तो काजुमा कहता है कि तुम्हारे क करता रहता है और मुझे पता है कि जो कनागी फेमली ने है वो उसने फूगा फेमली के सोर्स और पावर को अपनी तरफ ले लिया है इस बात को मैं समझ सकता हूँ क्योंकि मुरे साथ भी ये similar situation हुई थी क्योंकि अब जो है एक Fuga Clan अब जो है revenge चाहता है उनका goal है कि सभी को destroy कर देना कनागी family में और इसकी जो वज़य है वो खुद कनागी family ही है लिए हम देखते हैं कि सोहू सामा कहते हैं कि ये सही बोल रहा है काजुमा जब मैं सोहू बना था तो मैंने भी इसे correct करने का सोचा था बट मैं जो हूँ बहुत ज़्यादा late हो चुका हूँ यहाँ पर आयोना जो होती है वो कहती है कि फादर ये बताईए कि Fuga Clan कहां पर है जिसे कि मैं जो हूँ जाके rain को बचा कर ले आऊँ उसके फादर कहते हैं कि तुम्हारे पास इतनी power नहीं है कि तुम उसे बचा सको यहाँ जो काजुमा होता है वो सोच रहा होता है क्योंकि बच्पन में जो rain है उसे देख कर बोलता है कि मैं पैदा इसलिए नहीं हुआ हूँ कि कोई मेरे को devil खा जाए और यहाँ पर आयोना जो होती है वो location ही मांग रही होती है अपने फादर से काजुमा कहता है कि तुम्हारे फादर सही बोल रहे हैं तुम ओ जो हो ये अकेले नहीं कर सकती हो अगर तुम्हें लगता है कि तुम अकेले जाके वहाँ पे सब कुछ ठीक कर दोगी तो यूया जो है वो तुम्हें सब दिखा देगा तुम्हें जो है वहाँ जाने के लिए एक बैक अप की जरूरत होगी अगर मैं वहाँ जाता हूँ और गोस्ली स्वीट का यूज़ करता हूँ इसके अलावा भी वो जो है कंट्रोल में नहीं आया तो फिर क्या होगा और मुझे पता है कि जो फायर मैजिक यूजर होता है उसकी एक अलगी स्टोरी होती है इसलिए जब मैं उस पे अटेक करूंगा तुम जो है अपना अटेक कर देना और यूजर की बोडी को जला देना अंदर से इसके अलावा हमारे पास कोई और रास्ता नहीं है फिर हम देखते हैं कि ये दोनों कहते हैं कि ठीक है तो तुम दोनों जा सकते हो सोहु मा कहते हैं फिर यहां पे काजु मा कहता है कि आप हमारे इस काम के लिए कितने पैसे देंगे क्योंकि जो मैं हूँ यहां पर कोई काम करने जा रहा हूँ और काम के बतले मैं पैसा लेता हूँ आयोना कहती है कि तुम तो बिल्कुल पागल हो गए हो तुम अपने family की help करने जा रहे हो तो काजुमा कहता है कि वो मेरी family नहीं है मेरा नाम काजु यागामी है यहाँ जो आयोना के father होते हैं वो कहते है ठीक है तुम लिख देना मैं तुमें pay कर दूँगा वैसे तुमें जो फिर हम लोग है procedure को start करते हैं और उसके बेटे को कुछ sense होता है तो वो जो कहता है कि क्या कनागी वाले आगे हैं क्या हम तो कुछी देर में यहाँ पे रेन की body को जला देंगे और seal जो होगा वो release हो जाएगा दुसरी तरफ हम देखते हैं कि काजुमा और आयोना दोनों गा जा होता है वो बताते हैं कि काजुमा ने अपने डैड को defeat कर दिया है तो वो कहती है उसने पैसा क्यों माना तो उसके डैड कहते हैं कि वो जो है अपने भाई को save करना चाहता है बट वो दिखाना नहीं चाहता कि वो जो है help कर रहा है कनागी family को क्योंकि इस तरह तो एक तर पर ट्रस्ट करना पड़ेगा तभी तो तुम अपने एनमी को डिफिट कर पाओगे तभी यहां काजुमा कहता है कि हमें जो है यहां गाड़ी से बाहर निकालना पड़ेगा और हम देखते हैं कि यहां पर जो गाड़ी का वो दरवाजा है वो तोड़ देता है और उसको लेकर यहां पर मैदान के अंदर कूच जाता है क्योंकि यह जो गाड़ी है उसके ऊपर एटेक हो चुका है और गाड़ी पुरी तरह से फट जाती है क्योंक हमारा यहीं बेख खतम हो जाता है अगर आपको अच्छा लगा तो आप प्लीज नीचे कमेंट करें और मिलते हैं नेक्स्ट अपीसोड में तब तक के लिए ओवारे ना